C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा 6 की Hindi की ध्वनि पाठ्य पुस्तक Malhaar.
पाठ नौ, मैया मैं नहीं माखन खायो, पृष्ठ संख्या चौरानवे। मैया मैं नहीं माखन खायो, भोर भयो गैयन के पाछे, Madhuban मोहि पठायो। चार पहर Bansiwat भटक्यो, साँझ परे घर आयो। मैं Balak बहियन को छोटो, छीको केहि विधि पायो। ग्वाल बाल सब बैर पड़े हैं, बरबस मुख लपटायो। तू माता मन की अति भोरी, इनके कहे पति आयो। जिए तेरे कछु भेद उपज हैं, जानी परायो जायो। ये ले अपने Lakuti कमरिया, बहुत ही नाच नचायो। Surdaas तब बिहसी Jasoda, ले उर कंठ लगायो। कवि Surdaas.
इस पृष्ठ पर तीन विभिन्न चित्र हैं जिसमें श्री कृष्ण लीलाएँ कर रहे हैं और उनकी माता यशोदा उनकी इस लीला से प्रसन्न हो रही हैं।
पृष्ठ संख्या पिचानवे।
इस पृष्ठ के ऊपरी भाग में एक चित्र है जिसमें श्री कृष्ण अपनी गैया चरा रहे हैं।
कवि से परिचय। आपने जो रचना पढ़ी है वो Surdaas द्वारा रचित है। माना जाता है कि उनका जन्म पंद्रहवीं शताब्दी में हुआ था। Surdaas ने अपना अधिकांश जीवन मथुरा, गोवर्धन सहित ब्रज के क्षेत्रों में श्री कृष्ण के गुणगान में भजन गाते हुए बताया। उनकी रचनाएँ ब्रज भाषा में उपलब्ध हैं। ये रचनाएँ इतनी सुंदर हैं कि आज भी लोगों के बीच बहुत प्रचलित हैं। उनकी अधिकतर कविताओं में श्री कृष्ण की बाल लीलाओं का मनोहारी वर्णन है। ये कविताएँ अत्यंत लोकप्रिय हैं और देश भर में प्रेम से गाई जाती हैं। अपनी उत्कृष्ट रचनाओं के लिए वे महाकवि Surdaas कहलाते हैं। उनकी मृत्यु सोलहवीं शताब्दी में हुई थी।
इसी पृष्ठ की दाहिनी तरफ़ Surdaas जी का चित्र दिया हुआ है।
पृष्ठ संख्या छियानवे।
पाठ से, मेरी समझ से। क, यहाँ दिए गए प्रश्नों का सटीक उत्तर कौन सा है, उसके सामने तारा बनाइए। एक, मैं माखन कैसे खा सकता हूँ? इसके लिए श्री कृष्ण ने क्या तर्क दिया? मुझे तुम पराया समझती हो, मेरी माता तुम बहुत भोली हो। मुझे ये लाठी कंबल नहीं चाहिए। मेरे छोटे छोटे हाथ छीके तक कैसे जा सकते हैं? दो, श्री कृष्ण माँ के आने से पहले क्या कर रहे थे? गायें चरा रहे थे, माखन खा रहे थे, Madhuban में भटक रहे थे, मित्रों के संग खेल रहे थे।
ख, अब अपने मित्रों के साथ चर्चा कीजिए और कारण बताइए कि आपने ये उत्तर ही क्यों चुने।
इस पृष्ठ के मध्य भाग में गायों के साथ श्री कृष्ण का मुरली बजाते हुए चित्र है। मिलकर करें मिलान। पाठ में से चुनकर यहाँ कुछ शब्द दिए गए हैं। अपने समूह में इन पर चर्चा कीजिए और इन्हें इनके सही अर्थ या संदर्भ से मिलाइए। इसके लिए आप शब्दकोश, इंटरनेट या अपने शिक्षकों की सहायता ले सकते हैं। पृष्ठ संख्या सत्तानवे। इस पृष्ठ पर एक तालिका है। तालिका के दो भाग हैं। पहले भाग में लिखा है शब्द और दूसरे में लिखा है अर्थ या संदर्भ। शब्द के नीचे लिखा है एक, Jasoda, दो, पहर, तीन, Lakuti कमरिया, चार, Bansiwat, पाँच, Madhuban, छह, छीको, सात, माता और आठ, ग्वाल बाल। अर्थ या संदर्भ के नीचे लिखा है एक, समय मापने की एक इकाई। तीन घंटे का एक पहर होता है। एक दिवस में आठ पहर होते हैं। दो, एक वट वृक्ष। मान्यता है कि श्री कृष्ण जब गाय चराया करते थे, तब वे इसी वृक्ष के ऊपर चढ़कर वंशी की ध्वनि से गायों को पुकार कर उन्हें एकत्रित करते। तीन, गोल पात्र के आकार का रस्सियों से बुना हुआ जाल, जो छत या ऊँची जगह से लटकाया जाता है, ताकि उसमें रखी हुई खाने पीने की चीज़ों, जैसे दूध, दही आदि को कुत्ते, बिल्ली आदि ना पा सकें। चार, यशोदा, श्री कृष्ण की माँ, जिन्होंने श्री कृष्ण को पाला था। पाँच, जन्म देने वाली, उत्पन्न करने वाली, जननी, माँ। छह, गाय पालने वालों के बच्चे, श्री कृष्ण के संगी साथी। सात, मथुरा के पास यमुना के किनारे का एक वन। और आठ, लाठी और छोटा कंबल, कमली। मान्यता है कि श्री कृष्ण Lakuti कमरिया लेकर गाय चराने जाया करते थे। पंक्तियों पर चर्चा। पाठ में से चुनकर कुछ पंक्तियाँ यहाँ दी गई हैं। इन्हें ध्यान से पढ़िए और इन पर विचार कीजिए। आपको इनका क्या अर्थ समझ में आया? अपने विचार अपनी कक्षा में साझा कीजिए और अपनी लेखन पुस्तिका में लिखिए। क, भोर भयो गैयन के पाछे Madhuban मोहि पठायो। ख, Surdaas तब बिहसी Jasoda ले उर कंठ लगायो।
पृष्ठ संख्या अट्ठानवे।
सोच विचार के लिए पाठ को एक बार फिर से पढ़िए और यहाँ दिए गए प्रश्नों के उत्तर ढूंढकर अपनी लेखन पुस्तिका में लिखिए। क। पद में श्री कृष्ण ने अपने बारे में क्या-क्या बताया है? ख। यशोदा माता ने श्री कृष्ण को हंसते हुए गले से क्यों लगा लिया?
कविता की रचना। भोर भयो गैयन के पाछे, Madhuban मोहि पठायो। चार पहर Bansiwat भटक्यो, सांझ परे घर आयो। इन पंक्तियों के अंतिम शब्दों पर ध्यान दें। पठायो और आयो दोनों शब्दों की अंतिम ध्वनि एक जैसी है। इस विशेषता को तुक कहते हैं। इस पूरे पद में प्रत्येक पंक्ति के अंतिम शब्द का तुक मिलता है। अनेक कवि अपनी रचना को प्रभावशाली बनाने के लिए तुक का उपयोग करते हैं। क, इस पाठ को एक बार फिर से पढ़िए और अपने अपने समूह में मिलकर इस पाठ की विशेषताओं की सूची बनाइए। जैसे इस पद की अंतिम पंक्ति में कवि ने अपना नाम भी दिया है आदि। ख, अपने समूह की सूची को कक्षा में सबके साथ साझा कीजिए।
अनुमान या कल्पना से अपने समूह में मिलकर चर्चा कीजिए। क। श्री कृष्ण अपनी मां यशोदा को तर्क क्यों दे रहे होंगे? ख। जब माता यशोदा ने श्री कृष्ण को गले से लगा लिया तब क्या हुआ होगा?
शब्दों के रूप। यहाँ शब्दों से जुड़ी कुछ गतिविधियां दी गई हैं। इन्हें करने के लिए आप शब्दकोश, अपने शिक्षकों और साथियों की सहायता भी ले सकते हैं। पृष्ठ संख्या निन्यानवे। क, भोर भयो गैयन के पाछे। इस पंक्ति में पाछे शब्द आया है। इसके लिए पीछे शब्द का उपयोग भी किया जा सकता है। इस पद में ऐसे कुछ और शब्द हैं जिन्हें आप कुछ अलग रूप में लिखते और बोलते होंगे। यहां ऐसे ही कुछ अन्य शब्द दिए गए हैं। इन्हें आप जिस रूप में बोलते लिखते हैं उस प्रकार से लिखिए। परे रिक्त स्थान, छोटो रिक्त स्थान, विधि रिक्त स्थान, भोरी रिक्त स्थान, कछु रिक्त स्थान, लय रिक्त स्थान, नहीं रिक्त स्थान। ख, पद में से कुछ शब्द चुनकर यहां स्तंभ एक में दिए गए हैं और स्तंभ दो में उनके अर्थ दिए गए हैं। शब्दों का उनके सही अर्थों से मिलान कीजिए। यहां पर एक तालिका दी गई है। इस तालिका के दो भाग हैं, स्तंभ एक और स्तंभ दो। स्तंभ एक के नीचे लिखा है एक उपजी, दो जानी, तीन, जायो, चार, जिय, पाँच, पठायो, छह, पतियायो, सात, बहियन, आठ, विधि, नौ, बिहसी, दस, भटक्यो और ग्यारह, लपटायो। स्तंभ दो के नीचे लिखा है, एक, मुस्काई, हँसी, दो, उपजना, उत्पन्न होना, तीन, जानकार, समझकर, चार, विश्वास किया, सच माना, पाँच, बाह, हाथ, भुजा, छह, प्रकार, भांति, रीति, सात, मन, जी, आठ, जन्मा, नौ, मला, लगाया, पोता, दस, इधर उधर घूमा या भटका और ग्यारह, भेज दिया। अब आप स्तंभ एक के शब्दों को स्तंभ दो में दिए गए उनके सही अर्थों से मिलान कीजिए। पृष्ठ संख्या सौ।
वर्ण परिवर्तन। तू माता मन की अति भोरी। यहाँ पर भोरी शब्द रेखांकित है। भोरी का अर्थ है भोली। यहाँ ल और र वर्ण परस्पर बदल गए हैं। आपने ध्यान दिया होगा कि इस पद में कुछ और शब्दों में भी ल या ड़ और र में वर्ण परिवर्तन हुआ है। ऐसे शब्द चुनकर अपनी लेखन पुस्तिका में लिखिए।
पंक्ति से पंक्ति। यहाँ स्तंभ एक में कुछ पंक्तियाँ दी गई हैं और स्तंभ दो में उनके भावार्थ दिए गए हैं। रेखा खींचकर सही मिलान कीजिए। यहाँ पर एक तालिका है। तालिका के दो भाग हैं, स्तंभ एक और स्तंभ दो। स्तंभ एक के नीचे लिखा है, एक, भोर भयो गैयन के पाछे Madhuban मोहि पठायो। दो, चार पहर Bansiwat भटक्यो, साँझ परे घर आयो। तीन, मैं Balak बहियन को छोटो, छीको कह विधि पायो। चार, ग्वाल बाल सब बैर परे हैं, बरबस मुख लपटायो। पाँच, तू माता मन की अति भोरी, इनके कहे पति आयो। और छह, जिय तेरे कछु भेद उपजे हैं, जानी परायो जायो। स्तंभ दो के नीचे लिखा है, एक, मैं छोटा Balak हूँ, मेरी बाहें छोटी हैं, मैं छीके तक कैसे पहुँच सकता हूँ? दो, तेरे हृदय में अवश्य कोई भेद है जो मुझे पराया समझ लिया। तीन, माँ, तुम मन की बड़ी भोली हो, इनकी बातों में आ गई हो। चार, सुबह होते ही गायों के पीछे मुझे Madhuban भेज दिया। पाँच, चार पहर Bansiwat में भटकने के बाद साँझ होने पर घर आया। और छह, ये सब सखा मुझसे बैर रखते हैं, इन्होंने मक्खन हठपूर्वक मेरे मुख पर लिपटा दिया। अब आपको स्तंभ एक का स्तंभ दो से सही मिलान करना है। पृष्ठ संख्या 101।
पाठ से आगे आपकी बात। Maiya main nahi makhan khayo. यहाँ श्री कृष्ण अपनी माँ के सामने सिद्ध करने का प्रयास कर रहे हैं कि उन्होंने माखन नहीं खाया है। कभी-कभी हमें दूसरों के सामने सिद्ध करना पड़ जाता है कि ये कार्य हमने नहीं किया। क्या आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ है? कब? किसके सामने? आपने अपनी बात सिद्ध करने के लिए कौन-कौन से तर्क दिए? उस घटना के बारे में बताइए।
घर की वस्तुएँ। मैं Balak बहियन को छोटो, छीको कह विधि पायो। इस पंक्ति में छीको शब्द रेखांकित है। छीका घर की एक ऐसी वस्तु है जिसे सैकड़ों वर्ष से भारत में उपयोग में लाया जा रहा है। यहाँ कुछ और घरेलू वस्तुओं के चित्र दिए गए हैं। इन्हें आपके घर में क्या कहते हैं? चित्रों के नीचे लिखिए। यदि किसी चित्र को पहचानने में कठिनाई हो तो आप अपने शिक्षक, परिजनों या इंटरनेट की सहायता भी ले सकते हैं।
इस पृष्ठ के मध्य भाग में दाईं ओर एक छींके का चित्र है। इस पृष्ठ के निचले भाग में आठ विभिन्न घरेलू वस्तुओं के चित्र हैं। इन वस्तुओं को पहचानकर दिए गए रिक्त स्थानों में उनके नाम लिखिए।
पृष्ठ संख्या 102।
इस पृष्ठ के ऊपरी भाग में सात विभिन्न घरेलू वस्तुओं के चित्र हैं। इनको पहचानकर उनके नाम लिखिए।
आप जानते ही हैं कि श्री कृष्ण को मक्खन बहुत पसंद था। दूध से दही, मक्खन बनाया जाता है और मक्खन से घी बनाया जाता है। यहाँ दूध से घी बनाने की प्रक्रिया संबंधी कुछ चित्र दिए गए हैं। अपने परिवार के सदस्यों, शिक्षकों या इंटरनेट आदि की सहायता से दूध से घी बनाने की प्रक्रिया लिखिए।
इस पृष्ठ के निचले भाग में नौ विभिन्न चित्र हैं जो कि दूध से घी बनाने की प्रक्रिया दर्शा रहे हैं।
आपको इन चित्रों को पहचान कर दूध से घी बनाने की सही प्रक्रिया इनके नीचे लिखनी है।
पृष्ठ संख्या 103 समय का माप। चार पहर Bansiwat भटक्यो, साँझ परे घर आयो। इस पंक्ति में पहर और साँझ शब्द रेखांकित हैं। क, पहर और साँझ शब्दों का प्रयोग समय बताने के लिए किया जाता है। समय बताने के लिए और कौन-कौन से शब्दों का प्रयोग किया जाता है? अपने समूह में मिलकर सूची बनाइए और कक्षा में साझा कीजिए। संकेत, कल, ऋतु, वर्ष, अब, पखवाड़ा, दशक, वेला, अवधि आदि। ख, श्री कृष्ण के अनुसार वे कितने घंटे गाय चराते थे? ग, मान लीजिए वे शाम को छह बजे गाय चराकर लौटे। वे सुबह कितने बजे गाय चराने के लिए घर से निकले होंगे? घ, दोपहर का अर्थ है दो पहर का समय। जब दूसरे पहर की समाप्ति होती है और तीसरे पहर का प्रारंभ होता है, ये लगभग बारह बजे का समय होता है, जब सूर्य सिर पर आ जाता है। बताइए, दिन के पहले पहर का प्रारंभ लगभग कितने बजे होगा?
हम सब विशेष हैं। क, महाकवि Surdaas दृष्टिबाधित थे। उनकी विशेष क्षमता थी उनकी कल्पना शक्ति और कविता रचने की कुशलता। हम सभी में कुछ न कुछ ऐसा होता है जो हमें सबसे विशेष और सबसे भिन्न बनाता है। यहाँ दिए गए व्यक्तियों की विशेष क्षमताएँ क्या हैं? विचार कीजिए और लिखिए। आपकी रिक्त स्थान, आपके किसी परिजन की रिक्त स्थान, आपके शिक्षक की रिक्त स्थान, आपके मित्र की रिक्त स्थान। ख, एक विशेष क्षमता ऐसी भी है जो हम सब के पास होती है। वो क्षमता है सबकी सहायता करना, सबके भले के लिए सोचना। तो बताइए, इस क्षमता का उपयोग करके आप इनकी सहायता कैसे करेंगे?
पृष्ठ संख्या 104।
एक सहपाठी पढ़ना जानता है और उसे एक पाठ समझ में नहीं आ रहा है। एक सहपाठी को पढ़ना अच्छा लगता है और वह देख नहीं सकता। एक सहपाठी बहुत जल्दी-जल्दी बोलता है और उसे कक्षा में भाषण देना है। एक सहपाठी बहुत अटक-अटक कर बोलता है और उसे कक्षा में भाषण देना है।
एक सहपाठी को चलने में कठिनाई है और वो सबके साथ दौड़ना चाहता है। एक सहपाठी प्रतिदिन विद्यालय आता है और उसे सुनने में कठिनाई है।
आज की पहेली, दूध से मक्खन ही नहीं बल्कि और भी बहुत कुछ बनाया जाता है। यहां दूध से बनने वाली कुछ वस्तुओं के चित्र दिए गए हैं। दी गई शब्द पहेली में उनके नाम के पहले अक्षर दे दिए गए हैं। नाम पूरे कीजिए। इस पृष्ठ पर कुछ वस्तुओं के चित्र हैं और साथ ही इन वस्तुओं के नीचे एक शब्द पहेली दी गई है। शब्द पहेली की पांच पंक्तियां हैं। इन पंक्तियों में लिखे गए अक्षर इस प्रकार हैं। पहली पंक्ति के अक्षर खो, द, म, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, ल। दूसरी पंक्ति के अक्षर रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, प, छा, रिक्त स्थान। तीसरी पंक्ति के अक्षर मी, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान। चौथी पंक्ति के अक्षर घी, रिक्त स्थान, श, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान। और पांचवी पंक्ति के अक्षर आ, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान। अब आपको इन वस्तुओं को पहचान कर इस शब्द पहेली को पूरा करना है।
खोजबीन के लिए Surdaas द्वारा रचित कुछ अन्य रचनाएं खोजें व पढ़ें।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा 6 की Hindi की ध्वनि पाठ्यपुस्तक Malhaar. वाचन स्वर प्रवीण शर्मा और ममता मलकानी, ध्वन्यांकन मंजू कुमारी, निर्माण सहयोग कुसुमलता और चेतना शर्मा, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.